Biography By Rohit चैनल पर आपका स्वागत है। Shahid Bhagat Singh भारतीय इतिहास के पन्नों में दर्ज एक ऐसा नाम है जिनके बलिदान की कहानियाँ हम और आप बचपन से सुनते और पढ़ते आए हैं। इनका जन्म 27 सितंबर या 28 सितंबर 1907 को लायलपुर जिले के बांगा में हुआ, जो अब पाकिस्तान में पड़ता है। भगत सिंह महज 23 वर्ष की छोटी सी उम्र में हंसते हंसते देश के लिए फांसी के फंदे पर झूल गए। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है रोहित कुमार और आप देख रहे हैं Biography By Rohit. 23 मार्च 1931 वह तारीख थी जब अंग्रेज़ों ने उन्हें मौत दे दी। हालांकि उनके कार्यों ने देश के युवाओं को राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए हमेशा प्रेरित किया। उनके रास्ते पर चलकर बहुत से लोगों ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जहां कई लोग भगत सिंह के क्रांतिकारी दृष्टिकोण से सहमत नहीं थे, वहीं बड़ी संख्या में लोग उनके समर्थक थे। इस वीडियो में हम भगत सिंह की कुछ अनसुनी बातें आपको बताएंगे जो आपने शायद ही सुनी हो। अगर आपने हमारा channel Biography By Rohit subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, भगत सिंह शादी नहीं करना चाहते थे। ऐसे में उनके माता-पिता ने उनकी शादी करने की कोशिश की तो वह अपना घर छोड़कर कानपुर चले गए थे। उन्होंने यह कहते हुए घर छोड़ दिया कि अगर मेरा विवाह गुलाम भारत में हुआ तो मेरी दुल्हन मौत होगी। नंबर दो, भगत सिंह ने सुखदेव के साथ मिलकर लाला लाजपत राय की मौत का बदला लेने की योजना बनाई और लाहौर में जेम्स स्कॉट को मारने की साजिश रची। हालांकि पहचानने में गलती हो जाने के कारण उन्होंने ब्रिटिश पुलिस अधिकारी जॉन सॉन्डर्स को गोली मार दी थी। नंबर तीन, सिख होने के नाते भगत सिंह के लिए उनकी दाढ़ी और बाल बहुत महत्वपूर्ण थे, मगर उन्होंने बाल कटवा दिए ताकि वह अंग्रेज उन्हें पकड़ ना सकें। अतः वह ब्रिटिश पुलिस अधिकारी जॉन सॉन्डर्स की हत्या के बाद लाहौर से भागने में सफल रहे। नंबर चार, ब्रिटिश पुलिस अधिकारी जॉन सॉन्डर्स की हत्या के करीब एक साल के बाद भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली के सेंट्रल असेंबली हॉल में बम फेंके, inqlaab jindabad के नारे लगाए। साथ ही इस बार उन्होंने खुद को गिरफ्तार हो जाने दिया। नंबर पाँच, जेल के अंदर भी भगत सिंह का क्रांतिकारी रवैया कायम रहा। उन्होंने आक्रामक तरीके से भारत की आज़ादी के लिए कैदियों को प्रेरित किया और अंग्रेज़ों को नाको चने चबा दिए। नंबर छः, अपने मुकदमे की सुनवाई के समय उन्होंने अपना कोई भी बचाव पेश नहीं किया, बल्कि इस अवसर का इस्तेमाल उन्होंने भारत की आज़ादी की योजना का प्रचार करने में किया। नंबर सात, भगत सिंह को फांसी की सज़ा 7 अक्टूबर 1930 को सुनाई गई, जिसे उन्होंने निर्भय होकर सुना।
नंबर आठ, जेल में रहते हुए उन्होंने विदेशी मूल के कैदियों के साथ अच्छा व्यवहार करने की मांग की। उनके साथ इलाज में भेदभाव के विरोध में उन्होंने 116 दिन की भूख हड़ताल भी की थी। नंबर नौ, उनकी फांसी की सज़ा को 24 मार्च 1931 से 11 घंटे घटाकर 23 मार्च 1931 को शाम साढ़े सात बजे कर दिया गया। उन्हें फांसी की सज़ा सुनाने वाला न्यायाधीश का नाम जीसी हिल्टन था। नंबर दस, ऐसा कहा जाता है कि कोई भी मजिस्ट्रेट उनकी फांसी के समय उपस्थित रहने को तैयार नहीं था। उनकी मौत के असली वारंट की अवधि समाप्त होने के बाद एक जज ने वारंट पर हस्ताक्षर किए और फांसी के समय तक उपस्थित रहे। नंबर ग्यारह, लोगों का कहना है कि भगत सिंह हंसते हंसते फांसी पर चढ़ गए और ब्रिटिश साम्राज्यवाद का नाश हो, यह उनके द्वारा ब्रिटिशों के खिलाफ अंतिम नारा था। नंबर बारह, कहा जाता है कि भगत सिंह की आखिरी इच्छा थी कि उन्हें फांसी पर लटकाने की जगह गोली मारकर मौत दी जाए, मगर अंग्रेज़ों ने उनकी इस इच्छा को नहीं माना। नंबर तेरह, इस तरह भारत के सबसे प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी को केवल तेईस वर्ष की उम्र में फांसी दी गई। उनकी मृत्यु ने सैकड़ों लोगों को स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।